इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Telser beast tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्च रक्चाप और hot failure के इलाज के लिए किया जाता है. रक्चाप को कम करने से भविश्य में होने वाले दिल के दोरे और stroke को रोकने में मदद मिलती है. यह दवा मधुमे के रोगियों में गुर्दे के कारे को बनाए रखने में भी प्रभावी है. टैलसर बीस टैबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ सयोजन में निर्धारित किया जा सकता है. इसे दिन में या रात में भूजन के साथ या बिना लिया जा सकता है. हाला कि अधिक से अधिक लाप प्राप्त करने के लिए इसे प्रतीक दिन एक ही समय पर लेने का प्रयास करें यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपका रक्चाप नियंत्रित है तो भी इसे नियमित रूप से लेते रहना महत्वपूर्ण है उच्छ रक्चाप वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं लेकिन यदि आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है यह व्यापक रूप से उप्योग की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक उप्योग के लिए सुरक्षित मानी जाती है अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करने से भी आपके रक्चाप को कम करने में मदद मिलेगी इनमें नियमित व्यायाम, वजन कम करना, धूम्डपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार अपने आहार में नमक की मात्रा कम करना शामिल हो सकता है यह दवा अधिकांश रोगियों द्वारा अच्छी तरह सहन की जाती है और इसके कुछ दुशप्रभाव होते हैं हाला कि यह कुछ लोगों में उपरी श्वसन पत के संक्रमन, पीठ दर्द, साइनस संक्रमन और दस्त का कारण हो सकता है अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप इन में से किसी भी दुशप्रभाव का अनुभव करते हैं इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई समस्या है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए जब आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर नियमित अंतराल पर आपके रक्ट में आपके गुर्दा समारोह, रक्चाप और पोटेशियम के स्तर की जांच कर सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद